उत्तर प्रदेश में कोरोना वाइरस की रोगठाम के लिए रोज सुबह दरवार लगता है टीम 11 के साथ बैठक होती है मुख्यमंत्री योगी आदेतनाद हर विवस्था का अपडेट लेते हैं लेकिन कोई उन्हें इस बात का अपडेट क्यों नहीं देता कि विवस्थाओं के सहमाम में सब नंगे हैं लापरवाही के इंतहा यदि सीम योगी खुद देख लें तो शायद इस तीफों की जड़ी लगानी पड़ें लेकिन सीम साहब है और अब जो सामने आया है वह देखकर तो उत्तर प्रदेश की विवस्थाओं से भरोसा उड़ जाएगा सवाल खड़ा हो जाएगा कि क्या सच्चा है और क्या जूटा वैसे योगी जिलापरवा अधिकारियों पर भी उत्तर प्रदेश लोग स्वास्थ एवं महामारी रोग नियंत्रण 2020 के तहट कारवाई कीजिए क्योंकि अफसर कोरोना से बेईमानी कर रहे है सहायता मागने के लिए कॉल करने वाले लोगों को ठगा जा रहा है खिलवार किया जा रहा है जंदगी से देश से प्रदेश से अब पूरा मामला समझेए अभी व्यस्त है आपके द्वारा डाल किया गया नमबर अभी व्यस्थ है आपके द्वारा डाल किया गया नमबर अभी व्यस्थ है गुपया कुछ समय पश्चात प्रयास करी तो तस्वीर देख लिया आपने बड़े बड़े इश्टहार हैं कि कुरोना की संबंद में मदद चाहिए तो कुरोना हेल्प लाइन या स्यमो कंट्रोल रूम कॉल कीजिए हर संभव मदद की जाएगी NBT Online ने नमबरों की परताल शुरू की दरसल काम ज्यादा है यह काम हमेशा से ही ज्यादा रहा है जनता की सेवा हमेशा से सरकारें यूही करती आई है छोड़िये यह काम अब जर आराम कर लेजे हम जानते हैं सरकारी कुरसीयों का दरद आराम कीजे यूही व्यस्ट रहने दीजिये नमबरों को ना कोरोना की सूचना मिलेगी ना आकड़ा बढ़ेगा बाकी गो कोरोना गो तो है ही हाँ एक एहम बात कि लखनव डियेम के सूचना अधिकारी सिधार्थ दिक्षित और सियमो नरेंद्र अगरवाल सब को यह जानकारी भेजी गई लेकिन वह भी व्यस्त है खैर आप भी आराम कीजिए जानते हैं काम ज्यादा है सोमवार को अलग-अलग वक्त पर कुछ नंबर्स बंद तो कुछ सेवा में ही नहीं थे लेकिन एन्बीटी ऑनलाइन ने जब इस मामले के लिए सियमों से जानकारी लेनी चाही तो हड़कम मच गया प्रशासनिक सूत्रों का कहना है कि एन्बीटी की इस परताल के बाद आनन फानन आला अधिकारियों ने मामले की जानकारी ले फिर से फोन की सेवा शुरू करा दी गए फिलाल सब दुरुस्त है खेर एन्बीटी उनलाइन इस बात के उमीद करता है कि इन हल्प लाइन नमबरों के जरिये वाकई लोगों को मदद उपलब्द कराई जाएगी और नमबर फिर से वंद नहीं होंगे